नहीं पर उत्तर प्रदेश के अमेठी जनपत में धूल उर्ती देखी जा रही है बारिशना होने के वज़ा से एक तरह से सूखे के हालाद बन गए है किसानों के खेतों मिधान के जगह पर घासे दिखाए दे रही है वहीं किसानों को इन दिनों दोहरी मार जेलनी पड़ रही है रिपोर्ट देखिए किसानों की नी समस्याओं को लेकर जनपत के सदर सीट गौरी गंच के विधाए राकेश प्रताप सिंग ने नहर विभाग के अधिकारियों को फोन करके लताड़ लगाई उन्होंने कहा ततकाल सभी नहरों में पानी छोड़ा जाए हम लोग छेप छोड के कहां जाये है ? भाइर हम लोग छेप छोड के तुब जाये ? अचा छेप छोड जाये जाय構us नुद मुभाइल पंद कर ले किसान तर आए्डराट कर रहा है और आप लोग आपके जो वैसे हैं लोग बारिश नहीं होने से किसानों को समस्याओं का सामना करना पड़ा रहा है वहीं बिजली कटोती ने भी विवस्ता को बेगार दिया है किसानों ने नराजगी जाहर करते हुए कहा कि सरकार किसानों की आयर दोगनी करने की बातों में बिल्कुल दम नहीं है हकीकत में कुछ दिखाई नहीं पड़ता भी उनकी खेती चौपट करने में महतपून भूमिक आने भार रहे हैं हम इस समय हत्किला पर मौझूद है हत्किला का एक नहर है आप देख सकते हैं अपने सहयोगी से कहें कि दिखाएं इस पर एक तरह से अगर कहा जाए तो धूल उड़ रही है हमारे साथ कुछ किसान यहां पर मौझूद हैं हम इन से जानेंगे और इनकी क्या समस्या है उनको भी सुनेंगे नहरों में पानी नहीं आ रहा है बड़ी समस्या है कैसे देखते हैं इसको अब यह तो समस्या बहुत बिकट हाई है और इसका समाधान भी गौवर्मेंट करना नहीं चाहती है क्योंकि गौवर्मेंट मन की बात के हिसाब से चलना चाहती है तो तमाम उन्ही के सांसाद बिधायक सिपारिस कर रहे हैं भाईया एक्सियान को फोन कर रहे हैं और तमाम उच्छा अधिकारियों को फोन कर रहे हैं भाईया पानी चोड़ दो किसान परेसान है हमारे पास तमाम सिकायते आ रही है यही ते किसान जो साफ़त और परिया बताए कि नहरों में पानी नहीं आ रहा है यूपी में इन देनों हालात ये हैं कि कई इलाकों में बाड़ा ने पूरी तरह से फसल को बरबाद करके रख दिया है तो वहीं किसानों को सूखी की मार चेलनी पड़ रही है ऐसे में सवाल है कि किसानों की समस्या का स्थाई समधान क्या है टीम न्यू स्टेट